पाली लोकसभा क्षेत्र से बीजेपी के लोकसभा प्रत्याशी पीपी चौधरी ने कांग्रेस पर निशाना साधा। मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि कांग्रेस के लिए सबसे पहले परिवार है और फलोदी सट्टा बाजार पर उन्होंने कहा कि फलोदी सट्टा बाजार का ग्राउंड रिपोर्ट से कोई मतलब नहीं है, हम 25 की 25 सीटों को जीतेंगे। साथ ही कहा कि कांग्रेस के लिए तो प्रत्याशियों को चुनाव के लिए ढूंढ ढूंढ कर लाना पड़ा। इतिहास में पहली बार है कि कांग्रेस पार्टी के लिए चुनाव लड़ने वाला कोई नहीं मिला।
फलोदी सट्टा बाजार का ग्राउंड रियलिटी से कोई दूर दूर का रिश्ता नहीं है। ठीक है, हियर से कुछ लोगों को पूछ लेते हैं वो, लेकिन ग्राउंड रियलिटी हम ये बता रहे हैं कि राजस्थान में बीजेपी की 25 की 25 सीटें आ रही हैं। उसका कारण खास अगर आप देखें तो दो पार्टीज हैं, एक कांग्रेस है, दूसरी बीजेपी है। कांग्रेस में नेता राहुल गांधी हैं, बीजेपी में मोदी जी हैं। तो आम जन, आम मतदाता राजस्थान का सबसे पहले ये सोचता है कि राष्ट्र हित में कौन काम कर सकता, दोनों में से दोनों में से कौन इंफ्रास्ट्रक्चर और भारत में जगह जगह गांवों से लगा करके हर जगह कौन विकास कर सकता है। तीसरा, सनातन धर्म को कौन मजबूत कर सकता है। चौथा, देश के आ, देश को सुरक्षा ज्यादा कौन प्रदान कर सकता है और भारत को विश्व की तीसरी आर्थिक महाशक्ति बनाने में कौन कॉम्पिटेंट है। ये मुद्दे जनता के दिमाग में आते हैं। अगर राष्ट्र की बात करें तो कांग्रेस पार्टी के लिए सबसे पहले महत्वपूर्ण है परिवार। एक नंबर पे उनका परिवार है, दूसरे नंबर पे उनकी पार्टी है, राष्ट्र उनके लिए तीसरा नंबर पे है। इसी तरह आम जन ये सोचता है कि भाजपा के लिए सबसे पहले राष्ट्र प्रथम है, पार्टी दूसरे नंबर पे है और तीसरे नंबर पे परिवार है। तो परिवार की वहां कोई ऐसा सिग्निफिकेंस नहीं है। तो इस तरह से आम मतदाता राजस्थान का बहुत समझदार है, बहुत होशियार है और जितना एनालिसिस फलोदी का सट्टा बाजार करता, उससे भी ज्यादा उस गांव का व्यक्ति, उस शहर का व्यक्ति, उन्होंने आमने सामने बात देखी हुई होती है, उनको पता होता है। जो आकलन उनका होता है वो आकलन जो है आज उनका 25 की 25 सीटें राजस्थान में भाजपा की आएगी, ऐसा मेरा मानना है। क्योंकि आम जन प्रधानमंत्री मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं। ये जो उनका एजेंडा है विकसित भारत का, जो ये चुनाव है, आज देश जो है चौराहे पे खड़ा है और ये जो चीजें जो हैं उनके सामने कि विकसित भारत को की गारंटी अगर किसी की है और सही मायने में ये चुनाव जो है, मैं ये कह सकता हूं ये फाउंडेशन है, ये आधारशिला है विकसित भारत के लिए। और आधारशिला पे काम करने वाला जो अगर है भारतीय जनता पार्टी है, प्रधानमंत्री मोदी जी।
जिस तरह से कांग्रेस कह रही है कि जो वोट प्रतिशत कम रहा है उससे उनको थोड़ा सा फायदा मिलेगा कई सीटों पर।
देखिए, फायदा तो तब मिलता उनको कि अगर वो खुद वोट लेके आते हैं। उन्होंने किसी तरह का प्रयास नहीं किया।
पाली का देख लीजिए, पाली लोकसभा क्षेत्र में कैंडिडेट ने जो अपने आप हार मान ली, और उसके अलावा आप देख लीजिए जो ही इलेक्शन डिक्लेयर हुए और नॉमिनेशन के पहले सभी प्रत्याशियों ने कांग्रेस के, उन्होंने कोई हार नहीं भर रहा था, कोई टिकट वापस लौटा रहा था, कोई टिकट लेने के लिए तैयार नहीं था। तो पूरा माहौल ये था, उनको पता था कि 25 की 25 सीटें बीजेपी की आ रही। नहीं तो आप देखिए टिकट के लिए कितनी मारामारी होती, चाहे कुछ भी हो। अगर ऐसा लगता है कि कमजोर हैं, मानते हैं, लेकिन उसमें भी लोग टिकट लेते हैं। लेकिन ऐसी हालत देश आजाद होने के बाद में कभी नहीं देखी गई। जब भारतीय जनता पार्टी की कम सीटें आई तब भी ऐसी हालत नहीं थी कि कोई टिकट वापस लौटा दे। लेकिन अब की बार तो कांग्रेस में इस तरह का माहौल था कि उनका टिकट लेने के लिए तैयार नहीं था, मन्नतें की जा रही थी, दबाव दिए जा रहे थे, उनके प्रेशर दिए जा रहे, खड़ा होना है, पार्टी के लिए खड़ा होना। उसके बाद में भी वो खड़े होने के लिए तैयार नहीं थे। तो आप समझ सकते हैं कि जनता की जो नब्ज है वो कांग्रेसियों ने पहचान चुके थे उस समय, और अब जो है सिर्फ दिखावे के लिए, क्योंकि उनको लगता है कि ये तो ऐसा तो अपने मुंह से वो कैसे कहेंगे वो हार रहे हैं, लेकिन उनको पता है जब टिकट लेने के लिए तैयार नहीं है तो इसका मतलब साफ जाहिर होता है कि 25 की 25 सीटें उनकी जा रही है। किसी सीट पे उनका कंटेस्ट नहीं था, किसी सीट पे ये नहीं था कि वो टिकट के दावेदार 10 जने खड़े हैं, सब में दावेदार जो है पार्टी ने जबरदस्त उनको टिकट दी है। तो इसीलिए पार्टी तो कांग्रेस पहले ही नॉमिनेशन के पहले ही हार मान चुकी थी कि उनकी कोई भी सीट राजस्थान में आने वाली नहीं है।